बहुतायत आशीषों के ओर हमें चलाने वाले यीशु मसीह के नाम में सबको प्रणाम और यीशु के नाम में जय मसीह की। आ, दो तीन दिन हम संगति ना कर नहीं कर सके क्योंकि थाईलैंड में आ, सवेरे और शाम दोनों समय आ, हमारा मीटिंग था और आ, आप हमारे लिए प्रार्थना किए या ना किए नहीं जानते हैं, पर परमेश्वर जो करना था वहां किए और बहुत ही बहुत आयत आशीष माने परमेश्वर का उपस्थिति और चंगाइयां और मन फिराव बहुत ही शक्तिशाली रूप में होने का वहां कारण हुआ। और हमें बहुत खुशी है कि जो मैसेज हम पिछले दिनों में दिए थे वो मैसेज आपने अनेकों को फॉरवर्ड किया और अभी-अभी हिंदी में प्रार्थना विषय भी आने लगे। तो हमारा इच्छा एक ही है, हमारा आग्रह एक कलीसिया का बढ़ावा या एक संस्था का बढ़ावा नहीं है। मेरा सबसे उत्तम आग्रह है कि सब कोई जाने कि ये एक धर्म नहीं है, परंतु ये यीशु के मसीह के द्वारे जिसे हम ईश्वर कहते हैं वो हमारे पिता समान हो जाते हैं और डर से नहीं चलते हैं पर प्रेम से चलते हैं पिता के साथ। तो एक ही मकसद है कि, कि सब कोई जाने ऐसा एक प्रेम करने वाला पिता समान ईश्वर है और वो यीशु मसीह के द्वारे में द्वारा प्रकट किया गया। ये बाइबल एक आ, क्या बोलते हैं, धर्म, धार्मिक या धर्म का ग्रंथ नहीं है। ये तो केवल आ, सूची देती है कि एक पिता है जो आपसे और हमसे प्रेम करते हैं। इसीलिए आ, अगर आप यूहन्ना के आ, सुसमाचार में पढ़िएगा तो यीशु ऐसे बोल रहे हैं, यूहन्ना पांच उसके फाइव थर्टी नाइन और फोर्टी, थर्टी नाइन और फोर्टी, आ, क्योंकि तुम पवित्र शास्त्र में ढूंढते हो, माने बाइबल में ढूंढते हो, तुम पवित्र शास्त्र में ढूंढते हो क्योंकि समझते हो कि उसमें अनंत जीवन तुम्हें मिलता है। इस पवित्र शास्त्र में तुमको पढ़ने में अनंत जीवन मिलेगा, ये तुम्हारा केवल सोच है। आ, क्योंकि आ, मिलता है, और यह वही है जो मेरा गवाही देता है। ये पवित्र शास्त्र या बाइबल केवल गवाही है, केवल एक पॉइंटर है, दिखाता है, दिखाने वाला एक लेख है। और यीशु ऐसे बोले, ये यीशु का बोला हुआ है, यूहन्ना पांच थर्टी नाइन और चालीस, चालीस और एक पद आगे, फिर भी तुम जीवन पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते हो। फिर भी जीवन पाने के लिए हमारे पास नहीं आना चाहते हो। माने कि यीशु के संगति से ही अनंत जीवन हमारे अंदर आता है, उनके नाम में आता है, और उनके द्वारा पिता परमेश्वर को हम पहचान सकते हैं। अनंत जीवन क्यों मिला गया? परमेश्वर को पहचानने, ईश्वर को पहचानने कि वो अच्छे एक पिता है। तो आज का टाइम अलोन विद गॉड में यशायाह के पुस्तक छब्बीसवां अध्याय और तीसरा आ, पद है, जिसका मन तुझ में धीरज आ, धरे हुए है, उसको तू पूर्ण शांति के साथ रक्षा करता है, क्योंकि वह तुम पर भरोसा करता है। ये पढ़े, पहले भी पढ़े हैं शायद। माने जो परमेश्वर पर विश्वास करते हैं या भरोसा करते हैं, उसके मन को पूरा शांति में परमेश्वर ठहराते हैं। ये अगर धर्म नहीं है तो फिर क्या है? ये एक राज्य है। हमें अंधकार से छुटकारा देने के बाद आज हमें जो सुन रहे हैं और जो बोलते हैं वो यीशु का नाम में, यीशु को अपने वो नाम को जो पुकारते हैं और बोलते हैं यीशु हमें चंगा करो, ये फिर हम एक और बार बोलते हैं, किसी एक धर्म का या किसी एक व्यक्ति का क्या बोलते हैं, ठेकेदारी नहीं, कॉन्ट्रैक्ट नहीं है।
परमेश्वर तो सबके हैं। और इसमें लिखा है जो उन पर भरोसा करता है उसके मन को शांति में ठहराते हैं। कोलोसियों की किताब में, पत्रिका में एक तेरह में लिखा है कि अंधकार, अंधकार माने ना जानना, और हम जब नहीं जानते हैं तो कैसे भरोसा करेंगे? हम जानने वाले को ही पर ही भरोसा कर सकते हैं। तो जब हम जान जाते हैं, जब हमारा आंख खुल जाता है, आंख आ, प्रकाशन हो जाता है, तो हम समझ जाते हैं कि हमें प्रेम करने वाला एक पिता समान परमेश्वर है, और वो प्रेम है, किसी से नफरत रखते भी नहीं है। और यीशु ऐसे एक बार बोले कि तुम आपस में प्रेम करो ताकि विश्व के सब लोग जाने कि तुम हमारे शिष्य हो। एक धर्म प्रचारक नहीं, हमारे शिष्य हो कि यही है जो ईश्वर बनाया हुआ परिपूर्ण मनुष्य। अपने आप में प्रेम करो। ऐसे यीशु नहीं बोले कि चिन्ह और चमत्कार दिखा के सब जान जाएंगे कि तुम हमारे शिष्य हो। नहीं, तुम्हारे आपस का प्रेम देख के, तुम्हारे आपस का प्रेम देख के उनको ल-, पता लग जाएगा कि तुम हमारे शिष्य हो। तो हम जब वो आ, ना समझ में, जब अंधकार में थे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, उम्मीद ही, उम्मीद नहीं था। और जब यीशु मसीह के द्वारे जब हम ये सुनते हैं तो अच्छा, ऐसा भी है एक लोग और ऐसा भी एक जीवन है। अगर शक आए तो कोई खलीसे नहीं। अभी घर में बैठ के देख रहे हैं आप, बस घर बैठे बैठे, हे यीशु अगर आप जीवित हो तो हमें, हमें भी आप संभालिए, हमारे अंदर में आइए। और हम बिना कोई शक के बोल सकते हैं कि परमेश्वर यीशु कोई हाथ के बनाए हुए एक इमारत में नहीं रहते हैं, सबके दिलों में रहते हैं।
और उनका ईश्वर का जो शक्ति है, ईश्वर का जो उपस्थिति है, वो सब जगह पर सृष्टि में दिखा देखा जाता है। इसलिए हम पर, परमेश्वर का परिपूर्णता प्रेम में देखते हैं। तो वहाँ से छुटकारा देके यीशु मसीह के राज्य में हमें लाके खड़े कर दिए। तो ये एक, एक कलीसिया नहीं, परंतु ये धर्म नहीं, पर परमेश्वर के एक अंग हो जाते हैं। और हमारे अंदर धीरज के कारण शांति हो जाता है। इसीलिए रोमियो के किताब में, रोमियो के किताब चौदह सत्रह में ऐसे लिखा है कि आ, क्योंकि परमेश्वर का राज्य, परमेश्वर का राज्य, देखिए दो दो आ, व्यवस्था एक साथ चल रहा है। अगर हम उदाहरण दे तो ये आ, आ, जो भी चीज ऊपर जाता है नीचे आ जाता है, क्योंकि एक वहाँ एक नियम है। वहाँ पर एक नियम है कि जो आ, हम आ, उसको इंग्लिश में ग्रेविटी बोलते हैं, गुरुत्वाकर्षण का शक्ति, वो सबको नीचे ले आता है। उसीलिए हम यहाँ बैठे हैं, नहीं तो ऐसे उड़ते। पर उसको तोड़ने वाला हवाई जहाज जब रनवे से चलता है तो उड़ जाता है, तो वहाँ पर भी है, पर उसको तोड़ने वाला दूसरा एक शक्ति, दूसरा एक सामर्थ्य, उसको हम बोलते हैं थियरी ऑफ लिफ्ट, उठाने का। तो वो परमेश्वर का राज्य उसके समान है कि हमें ये लोग, यानी कि there is a law in the world, इस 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 भूमि में, इस पृथ्वी पर एक नियम है। वो क्या है? अगर तुम्हें कोई कोई कुछ बोला तो वापस बोलोगे, तुम्हें कोई क्रिया, उसके बदले आशीष देने का एक राज्य। परमेश्वर का राज्य कैसा है यहाँ बोला गया है। परमेश्वर, क्योंकि परमेश्वर का राज खाना पीना नहीं, परंतु धर्म और मेल मिलाप और वहाँ आनंद है जो पवित्र आत्मा से होता है। धर्म, मेल मिलाप, शांति, जो आनंद, खुशी नहीं, खुशी तो दो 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 शब्द है, खुशी और आनंद। खुशी हमसे मिलता है जब कुछ कुछ मिल जाए, कुछ थोड़ा पैसा मिल जाए, कारोबार अच्छा चलता है, खुशी। पैसा चले जाए तो निराश। पर ये एक आनंद है जो अंदर से बाहर आता है और उसके लिए ज्यादा देर नहीं लेता है, एक सेकंड। यीशु मसीह अपने लहू से हमें धो डाली, मेरे अंदर में आके बसी है। बस मुंह से एक अंगीकार विश्वास के साथ, भरोसा के साथ कि वो आपके, आप जहां भी बैठे हो, जहां भी आप हमें देख रहे हो, वहां पर हैं और आपको हमारे पास आने का कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि परमेश्वर को कोई भी स्पेशल नहीं है, सब कोई एक जैसे हैं। आप ऐसे मत समझिएगा कि ये जो Tangu भैया हैं उनके पास जाएंगे तो छुटकारा मिलेगा। छुटकारा देने वाले एक नाम है, वो नाम है यीशु। पर शैतान का चाल ऐसा है कि वो बोलेगा देखो तंगू भैया बहुत बड़े हैं, तुम छोटे हो। वो चाल है। मेरे अंदर में जो बसा परमेश्वर आपके ऊपर में भी। कोई कोई हमसे बोलते हैं कि क्योंकि क्यों आप दूसरे को का निंदा नहीं करते हैं? अरे हम क्यों निंदा करें? जो अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं हम नहीं कर पाएंगे पर रहे हैं तो क्यों हम उनका निंदा करें? कोई धर्म को निंदा करने के लिए, किसी को भी निंदा करने के लिए हमें कोई कोई भी आ, आ, परमेश्वर का इच्छा नहीं है और हमें उसके लिए उसके लिए नहीं बुलाया गया है। परंतु जो अच्छा कर रहे हैं उसके लिए अच्छा बोलना ही चाहिए। और जब धीरज जो परमेश्वर के प्रेम से आता है, जब परमेश्वर वो मन लग जाता है तो शांति आ जाता है। तो पिछले दिन हमको एक आ, ईमेल आया कि आ, हमको दुष्ट आत्मा से ग्रहित है, ग्रसित है, आप जरा हमें हमारे लिए प्रार्थना कीजिए। देखिए, दुष्टात्मा से ग्रहित हो या आशंका हो या कोई भी समस्या हो, उसका हल आपके अंदर में ही है। इसके लिए आपको पैसा नहीं देना पड़ता है और इसके लिए आपको कहीं पर भी जाना भी नहीं पड़ता। अभी जब आप हमें देख रहे हैं और देखने वाले हैं, ये ईश्वर परमात्मा जिसको जो भी हो, यीशु मसीह आपके सामने खड़े हैं, आपके साथ में खड़े हैं, कहीं पर भी हो।
और आपको वादा कुछ नहीं देना है। हम अगर ठीक हो जाएँगे तो हम परमेश्वर आपको हम सौ रुपये वहाँ भेज देंगे, नहीं चाहिए। परमेश्वर घूस लेने वाला परमेश्वर नहीं है। <laughs> हम एक सादा मनुष्य के जैसे परमेश्वर को भी सोचते हैं। हम सोचते हैं कि हमारे जैसे पैसा मिलते तो ज्यादा प्रेम हो जाता है, तो उनसे ज्यादा, तो वो तो परमेश्वर नहीं हो। परमेश्वर को कोई धर्म नहीं है, परमेश्वर प्रेम है। तो यीशु मसीह वो शांति मन में रखने के लिए एक उपाय बोल रहे हैं। हमको सब कोई को उपाय चाहिए, कैसे हम यहाँ से करें, आर्थिक समस्या से कैसे हम निकले, कैसे हम बीमारियों से निकले, कैसे हम इस प्रश्न में से निकले। इसका हल आपके मुँह के अंदर में है, आपका जीभ और यीशु का नाम, ये दोनों अगर मिल जाए ना तो विश्व का कोई भी एक शक्ति आपको हरा नहीं सकता है। इसीलिए परमेश्वर यीशु बोले, जो भी करो मेरे नाम में करो। देखिए, यूहन्ना का आ, सुसमाचार चौदह, उसका पहला अध्याय ऐसे लिखा है, तुम्हारा मन व्याकुल ना हो, परमेश्वर पर विश्वास रखो और मुझ पर भी विश्वास रखो। यीशु बोल रहे हैं तुम्हारे मन में व्याकुलता नहीं है, क्योंकि मन जब आ, हारा हुआ होता है तो शरीर भी बीमार हो जाता है। मन के अंदर में सृष्टि करता, सृष्टि करने का शक्ति परमेश्वर ने दिया है मन को। उसीलिए अच्छे बात जब आप समझते हैं मन में तो वही होता है और वही आप पूछते हैं और बोलते हैं। तो यहाँ पर परमेश्वर यूहन्ना के सुसमाचार चौदह और सत्ताईस में, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन, मैं तुम्हें शांति दिया जाता हूँ, यीशु बोल रहे हैं, अपनी शांति तुम्हें देता हूँ, जैसे संसार देता है मैं तुझे नहीं देता। संसार का शांति जैसे घर हो गया, बच्चे का सब शादी हो गया, थोड़ा बैंक बैलेंस है, एक गाड़ी है, शांति। लेकिन उससे भी बड़ा एक शांति है जो मन के अंदर केवल परमेश्वर ही दे सकते हैं। तो यहाँ यीशु बोल रहे हैं हमारा शांति तुमको हम दे रहे हैं। एक बार नाव में अगले ओर एक छोर से दूसरे छोर तक जा रहे थे तो बहुत आंधी और तूफान आया। सो चेले देखे तो ये आंधी तूफान एक समय चल रहा है और यहाँ परमेश्वर यीशु सोए हुए हैं। तो वो यीशु को जगा के बोले, क्या हम देखो इसमें मरने जा रहे हैं, आपका कोई चिंता नहीं है। <laughs> वो भूल गए कि शायद यीशु भी वही नाव में है, अगर नाव डूबेगा तो यीशु भी डूबेंगे। यीशु उस आंधी के और वो, वो आंधी और तूफान के बीच में सो रहे हैं। वो है यीशु का शांति। आज हमें जो देख रहे हैं ना, और आज के पीढ़ी इतना जल्दी टेंशन में चले जाते हैं, थोड़ा सा समस्या हो तुरंत कितने खुदकुशी। हम सोच रहे थे कि आप सोचते हैं पैसा से शांति आता है, नहीं। कितने वो बहुत ऊंचे ऊंचे पद में, जैसे आ, पैसा है, नाम है, सब है, पर खुदकुशी कर दी। क्यों? क्या हो गया? क्या हो गया कि वो धीरज छोड़ दिए? क्या हुआ कि उनको अब जीना नहीं है? भरोसा, भरोसा उस जीवित परमेश्वर पर कि उनके जाने बिना कुछ हमारे जीवन में नहीं होगा। आज हम आपसे जब बात कर रहे हैं तो कई होंगे जो समस्याओं में मन का शांति खो के हमके देख रहे हैं। देखिए, यहां पर परमेश्वर एक अच्छा उसका सलाह दे रहे हैं। यह सलाह यह है कि अपना शांति हम तुम्हें दे रहे हैं, जो जो संसार का संसार का एक सिस्टम है, एक रीति है, और परमेश्वर का राज्य का भी एक सिस्टम है। तो संसार का जो शांति देता है वो हम नहीं दे रहे हैं। संसार का शांति है सब कुछ ठीक ठाक चलने में, पर, पर यीशु जब हृदय में आते हैं और आपके साथ बसते हैं, उसके लिए क्या करना पड़ेगा? उसके लिए क्या करना पड़ेगा? पैसा नहीं देना है, कुछ नहीं करना है, केवल बुलाना है, नेवता देना है। परमेश्वर तो चाहते हैं, यीशु चाहते हैं कि ये विश्व के 800 करोड़ भी ये शांति पाए, क्योंकि ये धर्म नहीं है, धर्म से भी बढ़कर है। ये ईसाई धर्म नहीं है, हम उसको धर्म बता दिए। पहले पहले इसको मार्ग बोला जाता था, the way. फिर आ, मछलियों का झुंड बोला जाता था, क्योंकि जो जो चेले थे ज्यादा से ज्यादा वो मछुआरे थे। फिर उनको चिढ़ाते हुए बुलाए ईसाई, और आज हम ईसाई का धर्म बना दिए। यीशु धर्म नहीं है, इसलिए यीशु का पूरा वान, वाचा आप पढ़िए और पवित्र आत्मा के द्वारा यीशु को जो बोलना था वो आप पढ़ के देखिए, कहीं पर भी किसी का भी निंदा नहीं करते। तो ये प्रायोगिक जीवन के लिए है कि आपका जीवन सामर्थ और खुशहाली हो और बहुतायत आशीष में रहे। तो यहां पर मन का शांति सबसे अत्यावश्यक है। तो उसके लिए परमेश्वर बोल रहे हैं, आ, तुमने सुना आ, तुम्हारा मन व्याकुल ना हो। देखिए सत्ताईसवां पद, आ, संसार देता है मैं तुम्हें नहीं देता हूं। जो शांति संसार देता है वो नहीं है मेरा शांति। तुम्हारा मन व्याकुल ना हो और ना डरे। व्याकुलता और डर तुम्हारे मन में प्रवेश ना करे। आ, सबसे मन का मन में दिया हुआ एक झूठ, परमेश्वर सब कुछ कर सकते हैं, परमेश्वर सब कुछ कर सकते हैं, पर आपका और हमारा सहायता भी चाहिए। बहुतायत आशीष के लिए, शांति के लिए, अच्छा स्वस्थ के लिए, सबके लिए आपका और हमारा परमेश्वर के आ, परमेश्वर जो बोले उसको उस पर विश्वास करके भरोसा भी करना है। तो यहां पर परमेश्वर बोलते हैं मेरा शांति हम दे दिए हैं, मेरे अंदर में है, सबके अंदर में है, जो यीशु के नाम को पुकारे हैं, जो यीशु मसीह के लहू से धोए हुए हैं, उनके लिए है यह संदेश। और यीशु बोल रहे हैं तुम्हारा मन ना डरे ना व्याकुलता में जाए। माने क्या? जब तक आप और हम अनुमति नहीं देते हैं डर और व्याकुलता को मेरे अंदर में आने, तब तक वो नहीं आ सकता है। मन में केवल एक सोच से शुरू होता है, और जब सोच आता है तभी आपके मुंह से, आप अपने मुंह से बोलिए, यीशु के नाम में सभी घबरा घबराहट, सभी अशांति, सभी डर हम नहीं लेते यीशु के नाम में, हम उसको स्वीकार नहीं करेंगे।
आप जैसे बोलिएगा वैसा ही होगा। इसीलिए परमेश्वर का वचन बोलता है कि शैतान को तुम रोको। शैतानिक, शैतान है जो बीमारियाँ डालता है, जो मन को अस्थिर करता है, उसको रोको, रेसिस्ट द डेविल, और वो भाग जाएगा। परमेश्वर का प्रेम आपको बनाए रखे। आपके, आपको जो भी समस्या हो, कैसा भी समस्या हो, आर्थिक हो या बीमारी हो या डर भय हो, अपने मुँह से यीशु के नाम में हट जाने का हम आदेश देते हैं। आप बोल के देखिए, तब आपको समझ आएगा कि आपके पास भी अधिकार है। ये कोई बहुत ही बड़ा कोई वरदान कुछ नहीं है। कोई कोई बोलते हैं हमको ऐसा वरदान प्राप्त हुआ, विश्व, कोई हमसे पूछते ये क्या, ये वरदान, हम बोलते हैं हम ये क्या, हाँ आपके जैसे ही हम भी साधारण मनुष्य हैं, पर हम वो अंधकार से न जानने वाला जीवन से अब जान गए हैं कि मेरे अंदर में परमेश्वर है और उनके नाम में हम कुछ भी कर सकते हैं और हमसे असंभव कुछ नहीं है। तो आज स-, जब हम ये देख रहे हैं, विश्व के विभिन्न समयों में हम देख रहे हैं, आप देख रहे हैं, तो एक पूरा धीरज रखिए, हृदय को चंचल मत होने दीजिए और जो भी हो समस्या अपने मुँह से आप बोलिए, यीशु के नाम में ये बीमारी को मेरे शरीर से निकल जाने का आदेश देते हैं। आपके परिवार में कोई अगर बीमार हो तो आप उसको आदेश दीजिए, यीशु के नाम में ये शरीर से निकल जाने का आदेश देते हैं। और आप चमत्कार देखिएगा, आर्थिक समस्या हो, कुछ भी हो, इसके लिए आपको कुछ, आ, आ, पहनना नहीं है, इसके लिए कोई पैसा किसी को भी देना नहीं है। केवल एक जीवित परमेश्वर हमारे लिए है, उसका नाम यीशु है, यीशु मसीह है, हमारे छुटकारा देने वाले, हमारे साथ चलने वाले, हमारे प्रेमी। ये तसल्ली और धीरज आपके अंदर में आ जाए तो मन में शांति होगा। जो कुछ भी होगा आपके अंदर में धीरज होगा कि हम भरोसा किए हैं किसी पर, वो कभी ना हमें छोड़ेंगे ना त्यागेंगे। तो वो था आज का टाइम अलोन। तो हम प्रार्थना करेंगे। हे पिता परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद देते हैं कि आज भी एक साथ संगति करने का अनुमति आपने दिया।
और आप मेरे अंदर में बसकर जो जो जिसको चाहिए वो वचन आप बोले। हम चाहते हैं कि जो जो ये सुन रहे हैं और सुनने वाले हैं वो उनको समझ आ जाए, जो हम बोल रहे हैं उनको वो समझ आए और जीवन के हरे हर एक साथ संगति कर सके। और हम प्रार्थना करते हैं कि ये संदेश सबको आशीष होगा, यीशु के नाम में, आमीन। तो धीरज रखिए, भरोसा रखिए, वो कभी ना छोड़ेंगे ना त्यागेंगे। आप छोड़ के जाइएगा तो भी बोलेंगे हम तुम्हें त्याग नहीं सकते, हम कभी त्यागेंगे नहीं, आपको नहीं छोड़ेंगे। आप जैसे हो वैसे ही आपसे उनको प्रेम है। शैतान है जो बोलता है तुम पापी हो, तुम नालायक हो, तुम्हें परमेश्वर कभी प्रेम नहीं करेगा। ये सब शैतान का झूठ है। आप जैसे हो वैसे ही आपको चाहने वाले, आपसे प्रेम करने वाले एक अच्छे यीशु को हम बोलते हैं, क्योंकि हमने उनको चखा। हम ठीक होके अच्छे होकर वो हमारे पास नहीं आए। हम जिस अवस्था में थे वैसे ही हमें स्वीकार किए और एक एक दिन हमें अच्छाई में लाया गया उनके साथ, उनके सहायता के द्वारा। वो यीशु आज आपके घर में है, आपके ऑफिस में है, आपके संग है। शायद आप चलते चलते या गाड़ी चला रहे होंगे तो जैसे ऐसे ही बोलिए, यीशु आप हैं गाड़ी में, मेरे साथ रहिएगा, मेरे अंदर में आप आइए और हमारे अंदर में बसकर एक जयवंत जीवन हमको दीजिए। बस नेवता दीजिए और चखिए उनका प्रेम और शांति जो संसार नहीं दे सकता। तो प्रभु आशीष करे। अगले बार फिर एक संदेश के साथ हम आपके साथ में आएंगे। परमेश्वर आशीष करे।